ओके हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सबका VIGYAN VRIKSH के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे। तो आज हम बात करने वाले हैं कि आपका जो आईआईटी बॉम्बे में पीएचडी के जो एडमिशन फॉर्म्स हैं उनकी डेट अनाउंस हो चुकी है। लास्ट डेट आपकी फिफ्थ ऑफ अप्रैल होने वाली है, तो आप बिना देरी किए हुए जल्दी से जल्दी अपना फॉर्म भर देना। क्या क्या इंपॉर्टेंट एलिजिबिलिटी होनी चाहिए और क्या फॉर्म फिलिंग की प्रोसेस रहेगी वो सारा कुछ हम देखने वाले हैं। तो आपको ये पीडीएफ ऑलरेडी विजिबल होगा बोर्ड पे, ये आपको उनकी साइट पे भी दिख जाएगा जो आईआईटी बॉम्बे की है, ठीक है। तो आपको वो वहाँ पर भी मिल जाएगा, अदरवाइज़ नीचे डिस्क्रिप्शन में भी आपको ये पीडीएफ अवेलेबल हो जाएगा। क्या क्या चीज़ें होने वाली हैं, हम पीएचडी की यहाँ पे बात करने वाले हैं। बाकी सारे कोर्सेज़ के लिए जैसे आपका एमटेक हो गया, एमएस हो गया, उनके लिए भी इन्होंने जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होने वाले हैं वो दे रखे हैं। आप एक बार पीडीएफ ओपन करके उनसे गो थ्रू हो जाना क्या क्या एलिजिबिलिटी होनी चाहिए और जो भी आप कोर्स लेना चाहते हो वहाँ का उनको उनके बारे में चेकआउट कर लेना एक बार, ठीक है। तो हम यहाँ पे पीएचडी के बारे में बात करने वाले हैं। होना आ, मतलब क्या क्या रिक्वायरमेंट्स हैं आपके लिए। पहली चीज़ तो आपकी मास्टर डिग्री होनी चाहिए, ठीक है। साइंस बैकग्राउंड से अगर आप हैं तो आपकी उसमें मास्टर डिग्री होनी चाहिए। दूसरी, अगर आप जनरल कैटेगरी में बिलोंग करते हैं तो सिक्सटी परसेंट आपका होना चाहिए, ओवरऑल सिक्सटी परसेंट की आपकी मास्टर डिग्री होनी चाहिए। और जो आपके S C S T category में अगर आप बिलोंग कर रहे हो तो उन्हें फाइव परसेंट का रिलैक्सेशन मिला है, उन्हें फिफ्टी फाइव परसेंट उनके लिए होना चाहिए, ठीक है। बाकी आप देख सकते हो इनके साथ साथ आपको और क्या क्या चीज़ें ये आपका दे रखा होगा, अभी हम बात कर लेंगे। और इसके साथ साथ आपकी क्या क्या रिक्वायरमेंट्स है, एडिशनल रिक्वायरमेंट इन्होंने और दे रखी है जिनके थ्रू आप एडमिशन ले सकते हो। वो है आपके पास एक वैलिड नेट का स्कोर या फिर गेट का स्कोर होना चाहिए। दो चीज़ें आपकी ये हो गई। तीसरा, अगर आप डीएसटी इंस्पायर फेलोशिप भी आपको अगर मिलती है तो वो आपके पास होना चाहिए, या मिनिमम आपको दो साल का आपका एक्सपीरियंस होना चाहिए तो भी आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। जो मैंने स्टार्टिंग की तीन चीज़ें बताई कि आपका एक्सपीरियंस का हो गया, नेट गेट का स्कोर हो गया, इंस्पायर फेलोशिप अगर आपको मिल रही है तो वो आपके पास प्रूफ होना चाहिए, क्योंकि इंटरव्यू के टाइम पे वो आपसे मांग सकते हैं, ठीक है। बाकी ये डिटेल आपको पीडीएफ मैंने जैसे बोला कि आपको मिल जाएगा, बाकी साइट पे भी अवेलेबल है, आप जाके एक बार चेकआउट कर सकते हो, गो थ्रू हो सकते हो उनके पेजेस के साथ साथ। जो जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो मैंने यहाँ पे आपको ऑलरेडी बता दी। एमएससी आपकी अगर आप जनरल कैटेगरी में हो तो सिक्सटी परसेंट से होनी चाहिए, और अगर आप एस सी एस टी में बिलोंग करते हो तो फिफ्टी फाइव होनी चाहिए। दूसरा, साथ के साथ वैलिड नेट गेट का स्कोर होना चाहिए आपके पास, और uh, कौन सा इंस्पायर फेलोशिप मिली हो अगर तो भी आप अप्लाई कर सकते हो। और जो आपकी इंपॉर्टेंट डेट्स है, बाकी हाँ एक चीज़ और, ये आपको सारे एम टेक के कोर्स के लिए दे रखा है, एम एस के लिए दे रखा है, M Tech plus P H D dual degree उसके लिए भी दे रखा है, जिसमें भी आप अप्लाई करना चाहते हो इस पीडीएफ में सारी चीज़ें वो मैंशन है, आप एक बार देख सकते हो। जो आपके लिए इंपॉर्टेंट चीज़ है वो फॉर्म फिलिंग की है। एक बार मैं इसे जूम कर दूँ। हाँ, जो आपके लिए इंपॉर्टेंट चीज़ है वो आपकी फॉर्म फिलिंग की है, और मैं यहाँ पे पीएचडी के लिए फॉर्म फिलिंग की बात कर रही हूँ, जिसकी क्या स्टार्टिंग आपकी, हाँ ऑनलाइन ही मोड है, आ, हर जगह का आपका ऑनलाइन मोड ही रहता है, ठीक है। फॉर्म फिलिंग का ऑनलाइन मोड ही है, स्टार्टिंग आपकी हो चुकी है ऑलरेडी इक्कीस मार्च से आपके फॉर्म फिलिंग की डेट जो थी, जो अवेलेबिलिटी थी आपकी फॉर्म फिलिंग की, वो इक्कीस मार्च से थी, तो तब से आपके फॉर्म ओपन हो चुके हैं। और लास्ट डेट आपकी क्या होने वाली है, fifth of April last date होने वाली है, ठीक है। तो आप लास्ट डेट का वेट मत करना, क्योंकि लास्ट डेट में जनरली ऐसा होता है कि साइट बिजी हो जाती है, तो उससे पहले ही आप अपने फॉर्म भर देना। सो ये आज का सेशन आपके लिए यही इन्फॉर्मेशन के लिए था। Okay, so thank you so much.